और chain rule हम तभी समझवाएंगे अगर हमें basic function का differentiation आता है तो यहाँ पे मैंने basic function लिखे हैं और यहाँ पे हमने function of functions लिखे हैं जैसे y goes to e raise to x इसे आप कैसे differentiate करते हो इसका derivative होता है e power x होता है तो basic function इसका derivative हमें आता है लेकिन अभी आप यहाँ देख सकते हैं कि x की जगे एक function आ गया पहला तो function e power x था ही लेकिन उस x की जगे एक और function आ गया इसी को कहते है function of functions अगर इसे differentiate करना हो तो आपको क्या करना है dy by dx इसका आ जाएगा पहले हम इसे x जैसे treat करेंगे तो suppose कि यह x है तो इसका derivative होगा e power x लेकिन x क्यों ने लिखेंगे क्योंकि हमारा x तो यह था ना तो यह ही लिखेंगे into जिसे भी आपने x माना था उसके derivative से multiply तो x का derivative 2 और इसका derivative देरो यानि सर्फ 2 आ जाएगा तो इसका derivative होगा यह